तो चलो इस वाले क्वेश्चन को देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन में क्या कर रहा है कि अगर देखो कहीं पे बात करोगे कि यूनिफॉर्म स्फेरिकल सेल, सेल के अंदर बात करो तो सेल, ये जो सेल है इसके अंदर अगर बात करोगे तो सेल के अंदर तो जो फील्ड होती है वो जीरो होती है। अगर पोटेंशियल क्या होती है भाई, कांस्टेंट होती है, हर पॉइंट पे पोटेंशियल की वैल्यू कांस्टेंट होती है सेल के अंदर, तो पोटेंशियल कांस्टेंट होती है। अगर ग्राफ इसका देखोगे, ग्राफ अगर आपने ड्रा किया होगा तो ग्राफ अगर आप देखोगे तो यहाँ से, अ, ग्राफ देखोगे तो इस ग्राफ में तुम बात करोगे तो जो फील्ड होती है सेल के अंदर जीरो होती है और सेंटर से जब दूर जाते हैं तो ये ग्राफ कुछ ऐसा आता है, उसको मैं बना देता हूँ। तो सेंटर से दूर जाओगे तो जीरो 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 अचानक से सरफेस पे आके मैक्सिमम हो जाता है और बाद में ऐसे घटता रहता है। That is distance versus gravitational field E की वैल्यू, ई से डिनोट कर देता हूँ। और ये जीरो है इनसाइड और ये सरफेस होता है और ये, ये वाली जो चीज़ होती है वो सरफेस होती है और ये आउटसाइड। दूसरा अगर पोटेंशियल का ग्राफ देखोगे तो पोटेंशियल वर्सेस आर का जो ग्राफ आता है वो कांस्टेंट होता है, ठीक है। ये सारा मैं <coughs> मैग्नीट्यूड में बना रहा हूँ बच्चों। तो पोटेंशियल जो है वो कांस्टेंट है, साइन मैं कंसीडर नहीं कर रहा हूँ। और कब तक सरफेस के सरफेस तक पोटेंशियल कांस्टेंट होती है, उसके बाद पोटेंशियल ऐसे डिक्रीज होती जाती है। तो तुम देखोगे यहाँ पर कि अंदर इन, अगर इन साइड बात करो तो ये इन साइड बात करें, इन साइड में ग्रेविटेशनल पोटेंशियल इज जीरो, बिल्कुल गलत बात है। ग्रेविटेशनल फील्ड इज जीरो सही बात है। Gravitational potential is same everywhere, ये भी सही बात है। Gravitational field is same, gravitational field is same everywhere. तो क्या ग्रेविटेशनल फील्ड जो है सब जगह सेम है क्या? तो ग्रेविटेशनल जो फील्ड है वो सेम एवरीवेयर है और उसकी वैल्यू जीरो के बराबर है। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल सेम है और फील्ड भी सेम है, मतलब इसका जो ऑप्शन बन जाता है वो बी, सी और डी बन जाता है। तीन option, gravitational field is same everywhere और उस सेम की जो वैल्यू है वो जीरो के बराबर है भाई। बात समझ में आ गया? तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन।